Welcome back dear students. This is lecture number 4 from chapter number 1 class 9th chemistry and topic for discussion is compound. Dear students, इस लेक्चर में बेसिकली जो चीज़ें हम कवर अप करेंगे उनमें पहली चीज़ ये है कि जो Compound है वो बनता कैसे है। चंद एक जनरल एग्जांपल के मदद से मैं आपको Compound का एक प्रॉपर कंसेप्ट दूंगा। उसके बाद हम ये देखेंगे कि जो Compounds हैं उसकी प्रॉपर्टीज़ चेंज होती हैं या नहीं होती हैं, उसकी असल में प्रॉपर्टीज़ कौन-कौन सी होती हैं। फिर हम क्लासिफिकेशन देखेंगे और फिर चंद एक हम यहाँ पर जो Compounds हैं उसके केमिकल फार्मूलाज देखेंगे। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैं आपको रिवाइज़ करवा दूँ प्रीवियस लेक्चर्स में से, क्योंकि उसका इस लेक्चर्स के साथ थोड़ा सा लिंक मौजूद है तो हम लाजमी तौर पर वो देखेंगे। देखें लेक्चर नंबर सेकंड में मैंने आपको एक चार्ट यहाँ पर फ्लो चार्ट बनाया था जिसमें आपने देखा था कि जो मैटर होता है बेसिकली वो डिवाइड हो गया था दो ग्रुप्स के अंदर। उनमें से जो एक ग्रुप था वो ग्रुप था किस चीज़ का, सबस्टांस का, और जो दूसरा था वो किसका था, मिक्सचर का था। अब मिक्सचर नेक्स्ट बन गया था homogeneous mixture and heterogeneous mixture, जो हमने वहीं पे डिटेल्स में देख लिए थे। लेकिन अगर मैं बात करता हूं सबस्टांस की, तो सबस्टांस मज़ीद डिवाइड होता है दो मज़ीद सब ग्रुप्स के अंदर। अब उनमें से जो एक ग्रुप है उसका नाम होता है एलिमेंट्स और दूसरे का नाम क्या है, Compound. तो डियर स्टूडेंट्स, जो एलिमेंट वाला टॉपिक है वो आपने कवर कर लिया है कल, और इसका मतलब है आज जो हम देखेंगे वो देखने वाले हैं Compound. तो ये Compound बेसिकली कहाँ से आया है, ये निकला है प्योर सबस्टांस से। और प्योर सबस्टांस कहाँ से आ गया है, ये निकला है मैटर से, और मैटर is the base जो हम जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। तो चलिए अब हम Compound को देख लेते हैं। देखें ज़रा इसको सिंप्लीफाई, बहुत ही सिंपल क्लियर तरीके से आपने समझना है, ठीक है। देखें तीन बेसिकली मैंने लाइंस में इसको डेफिनेशन को डिवाइड कर दिया। तीन कंडीशंस एक किस्म की हैं एक किसी भी Compound के लिए। पहली चीज ये है कि ये सबस्टांस होगी, इस बात में तो कोई शक ही नहीं है, क्योंकि जो Compound है वो क्या है, सबस्टांस है। तो compound is a substance made up of two or more elements. तो पहले यहाँ पर जो चीज आ गई है वो ये है कि कोई भी सबस्टांस जो दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स से मिलकर बननी चाहिए। दूसरी चीज, वो जो दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स होंगे वो हमेशा केमिकली कंबाइन होने चाहिए, वो फिजिकली कंबाइन ना हो। अब केमिकली और फिजिकली कंबाइन होने का मतलब क्या होता है, देखें जरा। सपोज that आप क्या करते हैं डियर स्टूडेंट्स, आपके पास फर्ज करें दो वेजिटेबल्स हैं, दो डिफरेंट टाइप्स की वेजिटेबल्स हैं। एक आपके पास पोटैटोज हैं, दूसरा आपके पास है टमाटोज। अगर आप उनको आपस में मिक्स कर देते हैं, कंबाइन कर देते हैं, तो क्या आप उन्हें सेपरेट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं भाई, हमें पता चल जाएगा, वाज़ेह नज़र आ रहा होगा आपको भी ये टमाटो है, ये टमाटर है और ये आलू है, तो आप उसको क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। तो वो जो कंबाइन किया है आपने वो फिजिकली कंबाइन किया है। अब केमिकली कंबाइन करने का मतलब ये है कि जब वो एक बार कंबाइन हो जाएं फिर आप उसके अंदर डिफ्रेंशिएट कर ही ना पाएं, आप, आपको पता ही ना चले वो जब कंबाइन हो तो कंबाइन होने से कोई नई चीज़ बन जाए, उस कॉम्बिनेशन को हम क्या नाम देंगे, केमिकली कंबाइंड का नाम दे देंगे। तो समझ में आई बात। अब यहां पर देखें, अगर आप बात करते हैं वाटर की, वाटर की बात कर लेते हैं, जनरल हम देख रहे हैं, तो वाटर के अंदर आपको फार्मूला पता है, वाटर का फार्मूला होता है एच टू ओ। अब यहां पर देखें कि दो हाइड्रोजन है, साथ में ऑक्सीजन है, दोनों गैसेस हैं। अब है दोनों गैसेस, लेकिन जब वो आपस में मिली हैं तो मिलने से पानी बन रहा है, और वाटर क्या है, लिक्विड है। क्या आप उस पानी के अंदर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग-अलग देख सकते हो या उनको अलग कर सकते हो? कभी भी नहीं कर सकते। तो इसका मतलब ये है कि जो Compound है, पहली चीज ये है कि वो सबस्टांस होगी और वो उसमें दो या दो से ज्यादा एलिमेंट हो सकते हैं। दूसरी बात कि वो जो कंबाइन हो एलिमेंट्स, वो केमिकली हो, वो फिजिकली ना हो। फिजिकली जैसा कि वो पोटैटोज और टमाटर का दे दिया, और केमिकली कि जिनको आप सेपरेट कर ही ना सको, आप उनको अलग देख ही ना सको। तीसरी जो चीज होती है वो डियर स्टूडेंट ये है कि वो फिक्स्ड ratio में हो। अब फिक्स्ड ratio बाय मास का मतलब क्या है, चले मैं एक और जनरल एग्जांपल देता हूं। देखें जरा, अगर मैं स्वीट्स की बात कर लेते हैं, मिठाई की बात करते हैं, तो होता कुछ ऐसे है कि आप जिस शॉप पे जाओगे, हर शॉप का जो फार्मूला है वो अपना है। कुछ दुकानों पर जो मिल्क है वो ज़्यादा यूज़ किया जाएगा मिठाई बनाने में, स्वीट्स बनाने में, लेकिन कुछ शॉप्स ऐसी होंगी जहाँ पर स्वीट्स बनाने के लिए मिल्क कम, खोया ज़्यादा इस्तेमाल कर लेंगे। सही है। तो हर एक का जो फार्मूला है वो एक दूसरे से डिफरेंट, यानी कि कुछ दुकानें मिल्क ज़्यादा यूज़ कर रही हैं, कुछ जो हैं वो मिल्क की जगह कोई और चीज़ ज़्यादा यूज़ कर रही हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं वाटर की, तो आप दुनिया के किसी भी कोने पे चले जाओ, कहीं पे भी चले जाओ, कहीं से भी पानी ले लो, उस पानी के अंदर आपको जो ratio मिलेगी वो यही मिलेगी। हर पानी के मॉलिक्यूल के अंदर दो ही हाइड्रोजन होंगे और सिर्फ एक ऑक्सीजन होगा। इसका मतलब यह है कि इनकी जो ratio होगी Compound के अंदर वो हमेशा क्या रहने वाली है, वो फिक्स्ड रहने वाली है, वो चेंज नहीं होने वाली। अलबत्ता मैंने आपको बताया था कि अगर स्वीट्स की बात करें तो वो देखें वो प्रॉपरली कंटिन्यूसली चेंज हो रही हैं। इसका मतलब जो स्वीट है वो Compound तो नहीं है ना, वो मिक्सचर हो गया, राइट, मिक्सचर हो गया, उसमें मिल्क है, पता नहीं हर दुकान का हर शॉप का अपना एक फार्मूला है, कुछ ज़्यादा करेंगे कुछ कम करेंगे, राइट। लेकिन वाटर के अंदर ऐसा नहीं है। तो तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही है, लेकिन आपके पास ये जो एंड वाली चीज़ है ये हो सकता है आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर दे भी, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब मैं बताता हूँ। देखिए पहले आप ये चीज़ें देखें, अब तीनों चीज़ें फुलफिल हो रही हैं। Substance made up of two और मोर एलिमेंट्स हो, वो दो या दो से एलिमेंट्स केमिकली कंबाइंड हो और उनकी जो ratio हो वो फिक्स्ड होनी चाहिए। अब सिंपल एग्जांपल लेते हैं यहाँ पर, फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर अगर डियर स्टूडेंट हम आपसे बात करें कार्बन डाइऑक्साइड की, देखें कार्बन डाइऑक्साइड, जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसके अंदर जो ratio है उसके मास की वो फिक्स्ड होती है। कैसे?
जो carbon है और carbon का जो मैस होता है वो होता है जी 12। ऑक्सीजन के एक एटम का मैस होता है 16, लेकिन यहां पर CO2 है, O2 है, तो 16 मल्टीप्लाई बाय 2 is equal to 32। अब इसको अगर आप मजीद सिंप्लीफाई करें तो मजीद सिंप्लीफाई हो सकता है या नहीं हो सकता है? अगर आप मजीद सिंप्लीफाई करना चाहें तो देखें ज़रा, मैं इसको 6, अ, अगर इसको मैं डिवाइड कर देता हूँ 2 से तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर 6 आ जाएगा, यहाँ पर डियर स्टूडेंट आ जाएगा 16। मजीद इसको 2 से कर दो तो यहाँ पर 3 आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा 8, राइट। तो इसकी जो रेशो है वो आप क्या कर सकते हैं, इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो जो सिंपलेस्ट रेशो आ गई ये आ गई, उसकी कौन सी ratio, this one is the simplest ratio. Simplest ratio मैंने डिवीजन करके लिया, 2 से डिवाइड कर दिया और किया कुछ नहीं है, तो सिंपलेस्ट रेशो आ गई। और वैसे जो कार्बन डाइऑक्साइड के हर मॉलिक्यूल के अंदर रेशो होगी वो क्या रहने वाली है, वो 12 रेशो 32, यानी कि रेशो क्या होगी, फिक्स्ड होगी। और फिक्स्ड आपने कौन से किया, फिक्स्ड बाय मैस किया। इसका मतलब ये है कि आप दुनिया के किसी हिस्से में या यजमान में या बहावलपुर में या क्वेटा चले जाएं या इस्लामाबाद, जहां पर भी जाके आप कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूल लेंगे, उस एक मॉलिक्यूल के अंदर जो carbon का मैस होगा वो 12 होगा, जो ऑक्सीजन का होगा वो 32 होगा, और यही रेशो रहनी है पूरी दुनिया के अंदर, हर जगह पर यही रेशो रहेगी। Is it clear? अब Compound का कॉन्सेप्ट पता चल गया। पहली चीज दो या दो से एलिमेंट, दूसरी बात केमिकली कंबाइंड होने चाहिए, और तीसरी चीज उनके अंदर जो रेशो होनी चाहिए वो होनी चाहिए फिक्स्ड। अब हम ऑक्सीजन को जरा देख लेते हैं, इसकी रेशो क्या है। ऑक्सीजन की रेशो देखें तो दो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन का एटॉमिक मास होता है 1, दो होंगे तो क्या हो जाएगा 2, ऑक्सीजन का होता है 16, तो यहाँ पर जो रेशो आ गई आपके पास वो है 2 रेशो 16। और अगर आप इसको सिंप्लीफाई करना चाहें तो 2 को 2 से डिवाइड कर दें तो 1 आ जाएगा, यहाँ पर 16 का भी डिवाइड करें तो ये आ जाएगा। तो जो सिंपल रेशो होगी वो होगी 1.8, और पानी के हर मॉलिक्यूल के अंदर कहीं से भी ले ले रेशो सेम रहेगी। Hope so you have a better concept of the compound. So अब हम देखते हैं कि प्रॉपर्टीज ऑफ Compound. देखें जरा, एलिमेंट्स लूज देयर प्रॉपर्टीज, इसका मतलब क्या है? देखें हमने कहा था Compound में एलिमेंट्स कंबाइन होते हैं, तो उसने कहा जब Compounds बनते हैं तो एलिमेंट्स कंबाइन होते हैं, लेकिन वो एलिमेंट्स जो कंबाइन हो रहे हैं Compound को बनाने के लिए वो अपनी प्रॉपर्टीज लूज कर देते हैं। इसका मतलब क्या है? देखें सपोज that अगर मैं बात करता हूं वाटर की, अब वाटर के अंदर जो हाइड्रोजन है डियर स्टूडेंट आप जानते हैं हाइड्रोजन एक गैस है। इसी तरह से अगर ऑक्सीजन की बात कर लें तो ऑक्सीजन भी एक गैस है, लेकिन जब वो केमिकली कंबाइंड हुए हैं, जब वो कैसे कंबाइन हुए, केमिकली कंबाइन हुए, तो उनके केमिकली कंबाइन होने की वजह से जो चीज बनी है वो है वाटर।
अब वाटर की जो प्रॉपर्टीज हैं, जो वाटर की खसूसियात हैं वो डिफरेंट हैं। देखें ये गैस है, इसकी खसूसियत क्या है, ये गैस है, इसकी खसूसियत है ये गैस है, लेकिन जो चीज़ बनी है वो क्या है, लिक्विड है। तो पहला पॉइंट का मकसद ये है कि एलिमेंट्स जो कि मिलकर Compounds बना रहे होते हैं वो एलिमेंट्स Compound बनाते वक्त अपनी खसूसियात ख़त्म <coughs> ख़त्म कर देंगे, उनकी खसूसियात गायब हो जाएंगी और जो नई चीज़ बनेगी वो नई चीज़ है वाटर, उसकी जो खसूसियात होंगी वो उन एलिमेंट्स की खसूसियात से बिल्कुल डिफरेंट रहने वाली है। Point number second, new substance have different properties. जो नई सबस्टांस बनेगी उसकी जो प्रॉपर्टीज होंगी वो उसी सबस्टांस के एलिमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज से बिल्कुल अलग होंगे, डिफरेंट होंगी। Compounds can not be broken down by the physical method. अब इसका मतलब क्या है, उसने कहा जी फिजिकली हम Compound को कभी भी नहीं अलग कर सकते। जैसा कि देखें आप सबके घरों में एक टेबल साल्ट है, कॉमन साल्ट होता है जिसे आप नाम देते हो सोडियम क्लोराइड का। अब सपोज that अगर आपके पास सोडियम क्लोराइड है तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप सोडियम क्लोराइड को में से सोडियम को अलग कर लें, क्लोराइड को अलग, अलग कर लें फिजिकल मेथड से। फिजिकल मेथड का मतलब यानी कि ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता कि आपके पास कोई हैमर है, आपने हैमर उस सोडियम क्लोराइड के ऊपर, नमक के ऊपर मारा तो मारने से सोडियम अलग हो गया, क्लोरीन अलग हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। या फिर आपके पास वाटर का एक ड्रॉप है या वाटर का एक मॉलिक्यूल है, आप उसको हैमर की मदद से हाइड्रोजन उसमें से अलग कर देते हो, ऑक्सीजन को अलग कर सकते हो, तो ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। यानी कि आप इनको जो एलिमेंट्स हैं Compounds के उनको फिजिकल जो मेथड है उससे अलग नहीं कर सकते। अलबत्ता केमिकली तौर पर या सम स्पेशल जो मेथड्स होंगे उनकी मदद से हम इनको सेपरेट लाजमी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखें इनके अंदर रेशो क्या होगी, fixed ratio by mass. Hope so आपको पता चल गया होगा कि फिक्स्ड रेशो बाय मास का मतलब क्या है, फिक्स्ड रेशो बाय मास, उनके मास की जो रेशो होगी वो हर मॉलिक्यूल में सेम रहने वाली है throughout the world. Next one is represent by the chemical formula. जो आपके पास Compounds होंगे हर Compounds का एक खास केमिकल फार्मूला होता है। जैसा कि अब देखें वाटर है ना, वाटर में दो एलिमेंट्स हैं, केमिकली कंबाइंड हैं, फिक्स्ड रेशो हैं, तो उसका एक फार्मूला है ना, केमिकल फार्मूला क्या है, H two O. Sodium chloride chemical formula है एन ए सी एल। तो हर Compound का जो केमिकल फार्मूला होता है वो मौजूद होगा, सही है। अब देखें अगर हम Compounds के टाइप्स की बात करें तो दो टाइप्स होती हैं, एक हो गए IonicCompounds, दूसरे होंगे Covalent Compounds. और ये हम Compound की टाइप्स कर रहे हैं on the basis of bonding जो इन Compounds में मौजूद हैं। अब हम देखते हैं जी IonicCompounds कौन से होते हैं। देखिए IonicCompounds ऐसे Compounds होते हैं जो इंडिपेंडेंट मॉलिक्यूलर फॉर्म में कभी भी मौजूद नहीं होते। IonicCompounds में कभी भी मॉलिक्यूलर फॉर्म में मौजूद नहीं होते, यानी कि जो सोडियम क्लोराइड है ये एक IonicCompound है। IonicCompound ऐसे Compound जिनके अंदर बॉन्ड कौन सा होगा, आयनिक बॉन्ड होगा। आयनिक बॉन्ड एक ऐसा बॉन्ड जो इलेक्ट्रॉन के मुकम्मल ट्रांसफर से बनते बनेगा।
समझ में आ गई बात? इलेक्ट्रॉन एक एटम से दूसरे एटम में मुकम्मल तौर पर ट्रांसफर हो जाएगा। अब उसने कहा यह कि IonicCompound जो हैं जैसा कि NaCl, ये कभी भी एक मॉलिक्यूलर फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता। NaCl ऐसे एग्जिस्ट नहीं करता अकेला, NaCl का मॉलिक्यूलर नहीं। NaCl के जो मॉलिक्यूल होगा वो हमेशा डियर स्टूडेंट इस तरह से एक क्रिस्टल बनाएगा और वो हमेशा इस क्रिस्टल्स की फॉर्म के अंदर ही एग्जिस्ट करेगा, काफी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बना देगा इस तरह से। ये अभी सिंपल कर दिया, ये मजीद यानी कि हर एक जो क्लोराइड होगा या सोडियम का आयन होगा वो काफ़ी सारे अपने ऑपोजिट आयन से घिरा हुआ होगा। दूसरी बात उसने कहा क्रिस्टल लैटिक्स, तो क्रिस्टल लैटिक्स कुछ इस तरह से इस शेप में बना देगा। अब अगर हम IonicCompounds के मेल्टिंग पॉइंट्स और बॉइलिंग पॉइंट्स की बात करें तो इनके जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट्स होंगे डियर स्टूडेंट वो बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यही है कि जो IonicCompounds होंगे उनके दरमियान में जो बॉन्डिंग होती है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो बॉन्डिंग के स्ट्रॉन्ग होने की वजह से मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट हाई होंगे और इनको इनके जो केमिकल फार्मूलाज होंगे, इनके केमिकल फार्मूलाज का नाम क्या होगा? फार्मूला यूनिट। यानी कि IonicCompound को रिप्रेजेंट करने के लिए हम जो केमिकल फार्मूला इस्तेमाल करेंगे उस केमिकल फार्मूला को क्या नाम देंगे आप? फार्मूला यूनिट का। तो ये क्या होगा? ये सो अगर IonicCompound है तो ये IonicCompound का क्या होगा? फार्मूला यूनिट होगा। नेक्स्ट आ गया आपके पास Covalent Compound. तो IonicCompound मॉलिक्यूलर फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं कर रहे थे, लेकिन Covalent Compound मॉलिक्यूलर फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। अगर इनके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट की हम बात करें तो डियर स्टूडेंट इनके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट्स लो होंगे as compare to ionic compound. Ionic compound की निस्बत इनके जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट्स होंगे वो होंगे लो। तीसरी चीज, अगर हम Covalent Compound की बात करते हैं तो डियर स्टूडेंट जो Covalent Compound होंगे, जैसा कि एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर वाटर है आपके पास, ये Covalent Compound है क्योंकि इसमें बॉन्ड कौन सा है? कोवलेंट बॉन्ड है। कोवलेंट बॉन्ड जो कि शेयरिंग से बनेगा। इसी तरह से सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4 या HCl या फिर CH4, तो ये Covalent Compound होंगे, ये मॉलिक्यूलर फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन इज, अगर हमें इनके केमिकल फार्मूला की बात करें तो इनका जो केमिकल फार्मूला होगा उस केमिकल फार्मूला को क्या नाम दे देंगे? मॉलिक्यूलर फार्मूला। लेकिन इनका जो केमिकल फार्मूला था उसका नाम था फार्मूला यूनिट, ठीक है। डियर स्टूडेंट्स, अब एक आखिरी चीज़, एक आखिरी टेबल रह गया है जहां से एमसीक्यूज बन सकते हैं या समटाइम शॉर्ट क्वेश्चन में तो वे पूछा जा सकता है। जैसा कि आपसे अगर पूछा जाए जो वाटर है, वाटर का बताएं जी केमिकल फार्मूला क्या है, तो वाटर का जो केमिकल फार्मूला है वो क्या होगा? H2O होगा। इसी तरह से अगर सोडियम क्लोराइड की बात करें तो सोडियम क्लोराइड का सेकंड नेम क्या होता है? इसको हम नाम देते हैं कॉमन साल्ट का या फिर टेबल साल्ट का। और इसका जो फार्मूला होगा वो बहुत सिंपल है। फार्मूला क्या होगा? NaCl, sodium chloride. इसी तरह से सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम को रिप्रेजेंट किससे करना था? Na से, क्योंकि नेट्रियम से निकला था, हाइड्रोक्साइड OH, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड इसको हम कहते हैं कास्टिक सोडा। इसका सेकंड नेम क्या होगा? कास्टिक सोडा इसको भी कहते हैं। ये याद रखना, कास्टिक सोडा का फार्मूला NaOH। इसी तरह से सोडियम कार्बोनेट, इसको हम बोलते हैं वॉशिंग सोडा। क्या नाम देंगे?
वॉशिंग सोडा। और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, इसका जो केमिकल फार्मूला होता है वो होता है N A two C O three ten H two O, यानी कि डेकाहाइड्रेट, टेन वाटर के मॉलिक्यूल्स इसमें होंगे। नेक्स्ट आ गया आपके पास कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम को रिप्रेजेंट किससे करना है? सी ए से, ऑक्साइड को ओ से। इसका सेकंड नेम क्या है? क्विक लाइम, ठीक है। और next one is calcium carbonate, इसका जो होगा वो होगा लाइम स्टोन। इसका सेकंड नेम क्या है? Lime stone. Calcium का represent by C A, carbonate represented by C O three. इसी तरह से सिलिकॉन डाइऑक्साइड एस आई ओ टू, और ये किसका नेम होगा डियर स्टूडेंट? ये नेम होता है सैंड का। तो आपने इस टेबल को कंप्लीटली तैयार करना है एमसीक्यूज़ के तौर पर भी। और यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स ये आपके आयनिक और Covalent Compounds वाले कॉन्सेप्ट्स हैं, और यहाँ से आपने Compound की डेफिनेशन तैयार करनी है, साथ में उसकी प्रॉपर्टीज। ये शॉर्ट क्वेश्चन है। अगर एज अ लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पे आता है तो होप सो आपके पास काफ़ी सारी एक्सप्लेनेशन होगी, आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। और अगर आपको कोई कन्फ्यूजन होगी तो आप बगैर किसी हेजिटेशन के कमेंट के फॉर्म में हमसे पूछ सकेंगे और हम कोशिश करेंगे आपको जल्द से जल्द रिप्लाई कर सकें। शुक्रिया।